Hello guys, this is Navneet Mahant, Department of Agricultural Entomology. आज हम डिस्कस करने वाले हैं soybean के इंसेक्ट पेस्ट और उनके मैनेजमेंट के बारे में। गाइस, soybean में बहुत सारे इंसेक्ट पेस्ट लगते हैं। Soybean order sorry soybean Leguminosae family के मेंबर होते हैं। आ, ये जो है वर्ल्ड के लगभग 25% एडिबल ऑयल soybean से ही हमको प्राप्त होता है। और इसमें आ, पहले इसमें कोई बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं लगते थे, लेकिन लास्ट कुछ ईयर्स से, कुछ सालों से इसमें बहुत ज़्यादा इंसेक्ट पेस्ट का अटैक होने लग गया है, जिसमें से मेन जो पेस्ट हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। फर्स्ट है girdle beetle. Girdle beetle guys, girdle beetle इसका मेन पेस्ट है soybean का। गर्डल बीटल के वजह से ही आ, soybean को लगभग 12% तक का नुकसान होता है। आ, इसका साइंटिफिक नाम है Oberoopsis brevis, family Cerambycidae, order Coleoptera. Guys, ये आ, इंडिया में मध्य प्रदेश, राजस्थान और वेस्ट बंगाल में पाया जाता है। सबसे पहले इंडिया में ये मध्य प्रदेश में ही आ, देखा गया था। ये soybean के अलावा अरहर, चना, उर्द, मूंग, सेम, सनफ्लावर एटसेट्रा में अटैक करता है। गाइस, गर्डल बीटल का जो लार्वा होता है बहुत ही सॉफ्ट होता है, सॉफ्ट बॉडीड होता है। उसका जो सिर होता है ये डार्क कलर का, डार्क ब्राउन कलर का होता है। एडल्ट जो फ्रेशली एमर्ज्ड एडल्ट होते हैं ये येलोइश कलर के होते हैं, रेड ब्राउन कलर के भी हो सकते हैं। और इनका जो सिर होता है वो लाइट रेड कलर का होता है। थोरेक्स और थोरेक्स पे रेड कलर के स्पॉट्स होते हैं और जो इलाइट्रा का लास्ट पोर्शन होता है वो ब्लैक या डार्क ब्राउन कलर के स्पॉट्स होते हैं। Guys, the adult beetle is characterized by the its yellow red headed and chest coloration and the brown colored bases of elytra wings. The eggs are laid between girdle by the females. Uh, इसके जो फीमेल होते हैं ये तने में, स्टेम में दो गर्डल बनाते हैं, दो रिंग बनाते हैं और उन दोनों रिंग के बीच में तीन होल्स करते हैं। उन तीनों में से सबसे बड़ा होल बीच वाला होता है, उसी के अंदर फीमेल अंडे देती है। As larvae will bore into the stem and feed on the uh, inside, forming a tunnel in the stem. ये ये जो इंसेक्ट होते हैं ये रिंग बनाते हैं, गर्डल करते हैं स्टेम को, इसीलिए ही इनको गर्डल बीटल कहा जाता है। अगर नेचर ऑफ डैमेज की बात करें तो इनका जो इंसिडेंस है ये सीडलिंग स्टेज में ज़्यादा देखने को मिलता है। स्टेम में दो कट्स या फिर दो रिंग, दो गर्डल देख के हम इनकी, अ, इनकी, अ, अटैक को हम आसानी से पहचान सकते हैं। लार्वी जो होते हैं इसके, अ, soybean के तने को छेद करके उसके अंदर घुस जाते हैं और उसमें टनलिंग करते हैं, अंदर में सुरंग, अ, बनाते हैं और उसको फीड करते हैं। The infected portion above the circular cut is unable to get any nutrition, क्योंकि, अ, ऊपर के फ्लोएम, अ, सॉरी, ऊपर के जो छाल होता है पूरी तरह से गर्डल कर देने की वजह से नीचे से न्यूट्रिशन ऊपर नहीं जा पाते हैं और इस वजह से, हम्म, प्लांट का ऊपर वाला वो हिस्सा जहाँ से गर्डल करते हैं वो पूरी तरह से मर जाते हैं, सूख जाते हैं। In the later stages of infestation the plant is severed at about, uh, 15 to 25 centimetre above the ground. The main damage is caused by the larva of the insect, because जो लार्वी होते हैं वही, अ, स्टेम के अंदर टनलिंग करते हैं। And the attack of insect initially begins in the last week of July to the first fortnight of August. Guys, यही वो सीज़न है, यही वो समय है जब गर्डल बीटल का अटैक सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि ये जो समय होता है इस इनके लिए बहुत ही फेवरेबल कंडीशन होता है, environmental condition, temperature plus rain. The insect remains active from July to October, damaging the crop most severely during August and September. Heavy incidence may reduce the, uh, yield by up to 40%. अगर बहुत ज़्यादा इनका इंसिडेंस हो तो 40% तक, अ, नुकसान हो सकता है, अ, यील्ड में, बट एवरेज हम बात करें तो एवरेज 12% इनके द्वारा नुकसान होता है। गाइस, सिम्टम्स की अगर बात करें तो girdling of insects and petioles, ये, अ, गर्डल बीटल के द्वारा जहाँ भी अटैक होता है वहाँ पे, हम्म, हमें तने में गर्डल दिखाई देते हैं, रिंग दिखाई देते हैं, जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हैं। The inside of the stem is eaten by the larvae and a tunnel is formed inside the stem. Uh, and the leaves of the plant is of infected portion are unable to get the nutrition and are dried up. Uh, in later stage, the plant is cut at about 15 to 25 centimeter above the ground.
आ, इसके मैनेजमेंट के लिए हमें बहुत सारे स्टडीज़ अपनाने पड़ते हैं, क्योंकि soybean की ये मेजर पेस्ट हैं। इसके लिए हमको सबसे पहले summer deep ploughing summer deep ploughing करने से क्रॉप रेसिड्यू में जो भी इंसेक्ट पेस्ट के लार्वी या प्यूपा हाइबरनेशन में होते हैं वो बाहर ओपन एयर में आके धूप में आके मर जाते हैं। समय पे क्रॉप की शोइंग समय पे करनी चाहिए, ऑनसेट ऑफ the monsoon, और रिकमेंडेड सीड रेट का ही उपयोग करनी चाहिए 75 के जी पर हेक्टेयर, क्योंकि अधिक बहुत ज़्यादा प्लांट डेंसिटी होने पे इंसेक्ट्स का ट्रांसमिशन बहुत जल्दी होता है और मानसून अगर सही समय पे सोइंग ना किया जाए, लेट किया न करें तो इनका अटैक ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि वो जो समय होता है अगस्त टू सितंबर, उस कंडीशन में अगर प्लांट मैच्योर हो गया तो अटैक नहीं कर पाते, बट उस कंडीशन में अगर प्लांट ससेप्टेबल रहा तो इनका अटैक ज़्यादा हो सकता है। नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र का कम से कम यूज़ करना चाहिए, क्योंकि नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र से वेजिटेटिव ग्रोथ तो होता है बट प्लांट बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। इसके अलावा क्रॉप रेसिड्यू को पूरी तरह से नष्ट कर देना चाहिए, क्योंकि ये नेक्स्ट सीज़न तक के लिए क्रॉप रेसिड्यू में ही बने रहते हैं। Collect and destroy infested part of the plant at least once every ten days. दस दिन, हर दस दिन में फील्ड का इंस्पेक्शन करके उनके द्वारा इन्फेक्टेड पार्ट्स जो हैं उनको निकाल के काट के नष्ट कर देना चाहिए, जला देना चाहिए। किसी प्रकार के आ, अगर इंसेक्टिसाइड का यूज़ करना हो तो इसके लिए हमें ई टी एल लेवल का विशेष ध्यान देना चाहिए। फाइव परसेंट डैमेज्ड प्लांट, यदि फाइव परसेंट डैमेज्ड प्लांट हैं तब हमको आ, किसी एक इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं, जस्ट लाइक कर्टाप हाइड्रोक्लोराइड या फिर lambda cyhalothrin. Lambda cyhalothrin five percent इसी, इसको हम दस एम एल, दस एम एल पर लीटर के दर से घोल बना के हम स्प्रे कर सकते हैं, या फिर डाईमेथोएट ट्वेंटी फाइव परसेंट इसी, इसका भी हम यूज़ कर सकते हैं। बोटेनिकल इंसेक्टिसाइड्स में एन एस के ई बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है, नीम सीड कर्नाल एक्सट्रैक्ट या फिर azadirachtin. Azadirachtin ten thousand P P M one M L पर लीटर की दर से अगर स्प्रे करें तो कीट को आ, दूर रखने का कार्य करता है। गाइस नेक्स्ट इंसेक्ट है Stem fly, soybean stem fly. Soybean stem fly का साइंटिफिक नेम है मेलानोग्रामाइजा सोजिया। मेलानोग्रामाइजा एप्टोसा भी एक है, बट मेलानोग्रामाइजा सोजिया इसका साइंटिफिक नेम है। फैमिली है एग्रोमाइजिडी और ऑर्डर है डिप्टेरा। गाइस ये जितने भी soybean ग्रोइंग एरियाज हैं वहाँ इनका अटैक होता है। ये soybean के अलावा उड़द, मूंग, चना, मटर इत्यादि में अटैक करते हैं। गाइस ये soybean स्टेम फ्लाई मेलानोग्रामाइजा, ये इनका जो मैगट होता है, लार्वी होता है, ये वाइटिश कलर का होता है, क्रीम कलर का होता है, जो कि स्टेम के अंदर ही रहते हैं, स्टेम के अंदर ही प्यूपेशन में जाते हैं, स्टेम के अंदर से ही एडल्ट बनकर वो बाहर निकलते हैं। एडल्ट फ्लाइज जो है शाइनी ब्लैक कलर के होते हैं, मेटालिक ब्लैक कलर के, और लगभग 1.6 टू 1.88 mm लंबे होते हैं। विंग स्पैम के साथ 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 में ये लगभग 5 मिलीमीटर तक चौड़े हो सकते हैं। इनका कलर पूरी तरह से शाइनी मेटालिक ब्लैक होता है। इनका antennae, leg, bristle, head, thorax, पूरे के पूरे शरीर मेटालिक ब्लैक कलर का होता है। इनका जो पंख होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है, क्योंकि ये डिप्टेरा ऑर्डर का फ्लाई है। डिप्टेरा ऑर्डर के सारे इंसेक्ट्स का जो विंग होता है ट्रांसपेरेंट ही होते हैं। गाइस इनका लाइफ साइकिल की अगर बात करें तो ये इंसेक्ट का लाइफ साइकिल लगभग 25 से 30 दिन में कंप्लीट होता है। आ, जो एडल्ट इंसेक्ट होते हैं, एडल्ट फ्लाई, वो ओविपोजिटर के थ्रू स्टेम के अंदर अंडे देते हैं और 2 से 4 दिन में अंडे का हैचिंग हो जाता है। गाइस 6 से 12 दिन तक आ, जो मैगट है वो फीड करते हैं और लगभग 12 दिन बाद ये प्यूपेशन में चले जाते हैं। प्यूपा से लगभग 5 से 10 दिन के अंदर ये एडल्ट एमर्ज हो जाते हैं, एडल्ट बाहर निकलते हैं और गाइस फिर से यही साइकिल स्टार्ट हो जाते हैं। इनका टोटल लाइफ साइकिल लगभग 25 से 30 दिन में कंप्लीट होता है। ये इंसेक्ट अगर इनके नेचर ऑफ डैमेज की बात करें, सिम्टम्स की बात करें तो जो एडल्ट हैं वो अंडे देने स्टेम के अंदर अंडे देते हैं या फिर पत्तियों पे अंडे देते हैं। हैचिंग के बाद में मैगट जो है नियरेस्ट वेन्स, पत्तियों के नियरेस्ट when पे अटैक करते हैं, वहाँ से एंटर करते हैं और धीरे से स्टेम के अंदर घुस जाते हैं और स्टेम के अंदर ही टनलिंग करना स्टार्ट करते हैं, बोर करना स्टार्ट करते हैं और स्टेम बोरर की तरह स्टेम के अंदर पूरी तरह से स्टेम को डैमेज करते हैं। गाइस, इनका मैनेजमेंट की बात करें तो इनके लिए भी समर प्लोइंग बहुत ही बेस्ट हो सकता है और प्री मानसून सोइंग को हमें अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि मानसून का जो समय होता है वो समय इंसेक्ट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल होता है। इस कंडीशन में अगर प्लांट स्टेबल नहीं हो पाया, इस कंडीशन में अगर प्लांट ससेप्टेबल रहा तो इंसेक्ट का अटैक बहुत ज़्यादा यूज़ बहुत ज़्यादा हो सकता है। ऑप्टिमम सीड रेट का ही यूज़ करना चाहिए प्लांट स्पेसिंग मेंटेन करते हुए, और प्रॉपर क्रॉप रोटेशन का भी यूज़ करना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट क्रॉपिंग सीजन के लिए जो इंसेक्ट्स हैं वो फील्ड में क्रॉप रेसिड्यू में बने होते हैं और नेक्स्ट क्रॉपिंग सीजन में फिर से अटैक करते हैं। आ, जो क्रॉप रेसिड्यू है उसको हटा देना चाहिए, उसको डिस्ट्रॉय करके जला देना चाहिए। इसके अलावा कुछ केमिकल्स का हम यूज़ कर सकते हैं, just like phorate ten G, दस किलो पर हेक्टेयर के अंदर से हम इसका स्प्रे कर सकते हैं, या फिर कार्बोफ्यूरान, दोनों में से कोई भी इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा और भी कुछ केमिकल्स हैं just like quinalphos, dimethoate etcetera. Guys, next pest is white fly. White fly Bemisia tabaci, family Aleurodidae, order Hemiptera. Guys, white fly एक पॉलीफेगस पेस्ट है जो कि लगभग हर प्रकार के क्रॉप पे अटैक करता है। Guys, white fly white fly सिर्फ क्रॉप पे अटैक कर उसको फीड करके नुकसान नहीं पहुंचाता, बल्कि वाइट फ्लाई बहुत सारे वायरल डिसीज़ का वेक्टर भी होता है। आ, ये बहुत ही छोटा इंसेक्ट है। इसका जो विंग स्पैन के साथ में लगभग तीन एम एम लंबा होता है। इनका जो बॉडी है लगभग एक से दो एम एम लंबा होता है। Adult are adult have well developed antennae which is most species in which is most which in most species in the family are seven. Uh, they are there are two ocelli which generally in the Aleurodidae are placed at the anterior margin of the compound eyes. Um, Both sexes have functional mouth part and two pairs of membranous functional wing. Wing venation is reduced. इनमें विंग वेनेशन देखने को नहीं मिलता क्योंकि इनका जो विंग होता है और बॉडी होता है पूरी तरह से स्केल से ढके हुए होते हैं। हम उनको वाइट फ्लाई इसलिए कहते हैं क्योंकि इनका पूरा का पूरा बॉडी वाइट स्केल से ढका हुआ होता है, जिस वजह से इनका पूरा कलर वाइट ही दिखाई देता है। वाइट स्केल्स वैक्सी या फिर वैक्सी मटेरियल से ढका हुआ होता है। आ, इनके लाइफ साइकिल की अगर बात करें तो इनका जो लाइफ साइकिल है लगभग 18 से 28 दिन में कंप्लीट हो जाता है। जो फर्स्ट इंस्टा निम्फ होता है उसको क्लाउ क्राउलर कहा जाता है क्योंकि ये जो इंसेक्ट हैं ऑर्डर हेमिप्टेरा के हैं, इसलिए इनमें इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है और इनका जो फर्स्ट इंस्टार निम्फ होता है उसको क्राउलर कहा जाता है। The adult female lays egg which are provided with a stalk और pedicel at one end with which they are attached to the leaf. Uh, the legs and antennae of the second, third and fourth nymphal instar are uh, atrophied and these instar are sessile. The adult developed within the quiescent fourth instar. इसमें फोर्थ इंस्टार के बाद में एडल्ट बन जाते हैं। इसके बाद इनका अगर डैमेजिंग नेचर की बात करें तो ये जो इंसेक्ट होते हैं ये सेप फीडर होते हैं, सकिंग पेस्ट होते हैं, बट इनके द्वारा फीडिंग से नुकसान कम होता है, बल्कि ये जो इंसेक्ट होते हैं ये बहुत ज़्यादा वायरल डिसीज़ को ट्रांसमिट करते हैं, just like yellow vein mosaic, yellow mosaic, leaf curl etcetera. White flies feed by tapping into the phloem of the plants, inducing toxic saliva and decreasing the plant's overall turgor pressure. Since white flies congregate uh, in large numbers, susceptible plants can be quickly overwhelmed. Further harm is done by mold growth encouraged by the honeydew white flies secreted. Guys, <clears throat> uh, ये हेमिप्टेरा ऑर्डर के फ्लाइज जो हैं ये हनी ड्यू सीक्रेट करते हैं, जिनमें मोल्ड बन जाते हैं जो कि प्लांट को प्लांट में फंगल डिजीज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करते हैं। अगर हम इनके कंट्रोल की बात करें तो वाइट फ्लाई का कंट्रोल कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि इनका लाइफ साइकिल बहुत जल्दी कंप्लीट होता है और इनका पॉपुलेशन डेंसिटी भी बहुत ज़्यादा होता है। White fly can not control is difficult and complex as white flies rapidly develop resistance to chemical pesticides. इसके अलावा बहुत सारे केमिकल्स के प्रति बहुत जल्दी रेजिस्टेंस भी हो जाते हैं और आ, बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस हो चुके हैं, जस्ट लाइक डायमेथेट के प्रति काफ़ी ससेप्टेबल हो चुके हैं। आ, इनके लिए केमिकल्स से ज़्यादा बेटर नॉन केमिकल मीन्स का यूज़ करना ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि आईपीएम के थ्रू हम इनका पायरेट बग का यूज़ कर सकते हैं या फिर लेडी बर्ड बीटल का यूज़ कर सकते हैं। कुछ प्रेडेटर्स हैं जिनका यूज़ आईपीएम के अंतर्गत किया जा रहा है, just like lacewings, lady bird beetle, pirate bug etcetera. इसके अलावा कोलरेट होस्ट प्लांट, कुछ host plant, number of plant can be intercropped with vegetables in a garden setting, uh, serving as companion plant to protect against whitefly. Example, nasturtiums. Guys कुछ प्लांट्स जो हैं इसके प्रीडेटर्स को अट्रैक्ट करते हैं, जस्ट लाइक हमिंग बर्ड या प्रीडेटरी वेस्प या फिर फ्लाइज को अट्रैक्ट करते हैं, उनको भी फील्ड में हमें स्थान देना चाहिए। आ, ये सारे जो प्लांट्स हैं, जस्ट लाइक कुछ प्लांट्स ऐसे भी हैं जो कि वाइट फ्लाइज को दूर रखने का, फील्ड से दूर रखने का भी काम करते हैं। गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you.